हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके साथ इस beautiful border design की वीडियो शेयर करने वाली हूँ। ये design और ये पैटर्न देखिए, बहुत ही सुंदर, बहुत प्यारा design है friends. ये देखिए कितना सुंदर लगता है, सीधी तरफ से इस तरह से और उल्टी तरफ से भी ये बहुत सुंदर बनकर आता है, फिनिशिंग से बनता है दोनों तरफ से। इसे बनाने के लिए जो हमें फंदे चाहिए वो थ्री के मल्टीपल से, तीन फंदे, तीन फंदे, तीन फंदे ऐसे काउंट करते हुए जाइए। लास्ट में आपके दो फंदे होने चाहिए, दोनों तरफ से एक एक फंदा एस स्टिच का, तो पैटर्न अच्छे से आपका सेट हो जाएगा। इसे आप फुल cardigan में भी डाल सकते हो, बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट में स्टॉल वगैरह बना रहे हो उसमें भी डाल सकते हो, किसी भी प्रोजेक्ट में आप इसे डाल सकते हो, ठीक है। मैंने border में और button Patti में भी आप इसे डाल सकते हो, जैसे मैं डालूंगी, लेकिन आप इसे फुल cardigan में भी डाल सकते हो, बहुत सुंदर बनता है। इजी तो इतना है ना, जैसे सीधा उल्टा बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही ये वाला आपका design बनकर रेडी हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए यहाँ पर सिलाई में मैंने फंदे ले लिए हैं। इसे बनाने के लिए design की फर्स्ट रो सीधी तरफ से, जो पूरी हमने उल्टी उल्टी बना लेनी है। ये पूरी सिलाई हमारी उल्टी ही बनेगी, ठीक है। फंदे डालने के बाद ये मेरी फर्स्ट रो है, तो इस रो को मैं इस तरह से उल्टा उल्टा बना दूंगी। अब सेकंड रो उल्टी तरफ से, जिसे हमने उल्टा ही बना लेना है। हर बार फर्स्ट फंदे को उतारिए। सिलाई करते समय बहुत फिनिशिंग से सिलाई होती है, ठीक है। एक चैन सी बन जाती है तो सिला-, सिलाई करना sweater को आसान हो जाता है। ये रो भी पूरी हमने इसी तरह से उल्टी उल्टी ही बना लेनी है। और friends, मेरा ना एक ब्लॉग चैनल है Mrsduggal के नाम से, तो प्लीज़ उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। कमेंट बॉक्स में मैं डाल दूंगी उसका लिंक, चेक कर लीजिएगा और उसे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अब ये design की थर्ड रो है हमारी, तीसरी सिलाई। तो ध्यान से देखिएगा, पहले फंदे को हमने उतार लेना है, धागा अपनी तरफ करना है। ये एक, ये दो, ये तीन, इन तीनों फंदों को एक साथ सिलाई में लिया, ऐसे उल्टा बना लिया, ठीक है। उल्टा बनाने के बाद सिलाई पर फिर से ऐसे धागा लपेटेंगे और फिर से इसे उल्टा बना लेंगे।
इस तरह से। जैसे मैंने friends आपको बताया कि ये तीन फंदों का design है तो ऐसे ही आपने तीन फंदों का design बनाते जाना है। तीन फंदे एक साथ मैंने सिलाई में लिए, ठीक है। एक बार उल्टा बनाया, फिर से सिलाई पर धागा घुमाया और उल्टा बनाया। फिर से देखिए इसी design को बनाएंगे। तीन फंदे एक साथ ऐसे सिलाई में लेंगे, उन्हें पहले उल्टा बना लेंगे, ठीक है। फिर से सिलाई पर ऐसे धागे को घुमाएंगे और उन्हें उल्टा बना लेंगे। फिर से देखिए तीन फंदे ऐसे सिलाई में लेंगे एक साथ, इन्हें उल्टा बनाएंगे, सिलाई पर ऐसे धागे को घुमाएंगे, फिर से इसे उल्टा बना लेंगे। एक बार फिर से देखिए तीन फंदे एक साथ ऐसे सिलाई में लेंगे, इन्हें उल्टा बना लेंगे, सिलाई पर ऐसे धागा घुमाएंगे, फिर से इन्हें उल्टा बना लेंगे। तीन फंदे लास्ट में एक साथ ऐसे सिलाई में लेंगे, ठीक है, इन्हें उल्टा बना लेंगे एक बार ऐसे, छोड़ेंगे नहीं, ठीक है। फिर से सिलाई पर ऐसे धागा लपेटेंगे, इन्हें उल्टा बना लेंगे। लास्ट के फंदे को धागा दूसरी तरफ करते हुए सीधा बना लेंगे। ऐसे करते हुए design की ये तीसरी सिलाई हमने पूरी बनाकर कंप्लीट कर ली है। अब चौथी सिलाई फोर्थ रो बनानी है हमने उल्टी तरफ से। फर्स्ट फंदे को पहले उतार देना है और ये फंदे सारे हमने उल्टे उल्टे ही बना लेने हैं। उल्टी तरफ से जितनी भी इस design में सिलाइयाँ डलेंगी ना, वो सारी उल्टी उल्टी ही बनेंगी। बस आपने इस बात का ध्यान रखना है कि इन तीनों फंदों को इस तरह से तीन तीन ही बनाने हैं आपने, क्योंकि ये फंदे जुड़ जाते हैं तो कहीं आप ऐसे जुड़े हुए फंदों को एक साथ मत बना लेना, क्योंकि तीन से हमने तीन फंदे बनाए थे, फिर कम हो जाएंगे आपके फंदे। आपने इसका बात का ध्यान रखना है। देखिए ये रो भी हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है। तो friends ये सिर्फ चार सिलाइयों का ही हमारा design है। ऐसे इन्हीं चार सिलाइयों को आपने बार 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 रिपीट करते जाना है। अब क्या करना है, हमने सीधी तरफ से फिर से पूरी रो उल्टी बना लेनी है। धागा अपनी अपनी तरफ कर लेना है और ये पूरी रो को इस तरह से उल्टा उल्टा बना लेना है। अब आ गए उल्टी तरफ। अब उल्टी तरफ से भी ऐसे ही फर्स्ट फंदे को उतारने के बाद आपने ये पूरी रो उल्टी उल्टी ही बना लेनी है। इस तरह से। अब आ गए सीधी तरफ।
सीधी तरफ से पहले फंदे को उतारना है आपने, धागा अपनी तरफ करना है। एक, दो, तीन, इन तीनों फंदों को लेंगे एक साथ सिलाई में, उल्टा बना लेंगे। सिलाई पर इस तरह से धागे को लपेटेंगे, फिर से उल्टा बना लेंगे। ये तीन फंदों से फिर से हमने तीन फंदे बनाए हैं। एक बार फिर से देखिए, सिलाई में ऐसे तीन फंदे लिए, ऐसे उल्टा बना लिया, सिलाई पर धागा लपेटा, फिर से उल्टा बना लिया। तीन फंदे लेंगे, इन्हें उल्टा बना लेंगे, सिलाई पर ऐसे धागा लपेटेंगे, फिर से उल्टा। तीन फंदे लेंगे सिलाई में, इन्हें उल्टा बना लेंगे, सिलाई पर ऐसे धागे को लपेटेंगे, इन्हें उल्टा बना लेंगे। एक बार फिर से एक, दो, तीन, तीन फंदे लेंगे सिलाई में, इन्हें उल्टा बनाएंगे, सिलाई पर ऐसे धागे को लपेटेंगे, फिर से उल्टा बना लेंगे, धागा दूसरी तरफ, ये एक फंदा सीधा। इस तरह से देखिए, ये दोबारा से मैंने आपको design बनाकर दिखा दिया है। अब उल्टी तरफ से हमने क्या करना है, पूरी रो उल्टी बना लेनी है इस तरह से। ये पूरी रो हमने इसी तरह से उल्टी उल्टी बनानी है इस तरह से। friends, ये चार सिलाइयों का ही design है, तो दो मैंने दो बार आपको ये बनाकर design दिखा दिया है। design भी बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा आसान design है और हर एक कलर में ये बनकर भी बहुत सुंदर लगता है। चाहे आप डार्क में बना लीजिए, चाहे आप लाइट कलर में बना लीजिए। कई बार कह देते हैं कि आप दोबारा से रिपीट करके दिखाइए design को, तो देखिए ये दोबारा से रिपीट करके भी इस तरह से बन गया है। बहुत सुंदर पैटर्न बनता है और इसे ज़्यादा बनाएंगे तो ये इस तरह से आपका design बन जाएगा। देखिए इस तरह से बड़ा ही सुंदर लग रहा है बना हुआ। तो अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी मेरी अच्छी लगी हो, मेरा बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ Channel को ज़रूर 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 सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, have a nice day.